हेलो दोस्तों आप लोग का बहुत-बहुत स्वागत है मां हेल्प केर यूटूब चैनल में तो आज हम लोग देखेंगे कि पीडियो फाइल को जिसमें बहुत सारा पेज होता है 100 200 500 और उसमें से किसी खास पेज को मतलब मान लिजे कि 100 पेज है और उसमें हमको अंदर वाला यह 30 नंबर का पेज को पेज को प्रिंट करना है तो कैसे करेंगे क्या सिंगल सिंगल एक बार करेंगे या इक ही वड़ सेलेट कर देंगे तो मैं बतावंगा ऐसे PDF file को open करने के लिए Adobe Reader होता है, वहां से भी look करते हैं, तो वहां भी होता है काम, लेकिन मुझे Chrome Browser में बहुत easy होता है, यह सब करना, तो मैं उधर उधर जाता नहीं हूँ, Chrome Browser में ही कर लेता हूँ, तो जैसे देखे, यहाँ पे, यह जो मेरा PDF file है, एक book है, तो इसमें total कितना है, 279 page, और अभी मैं किस number का page के पास हूँ, यह जो page है, वह 137 number का page है, तो मुझे यह problem है, कि मुझे 137 number से लेकर, यहाँ, 8-10 page है, उसको print करना है, मैं आपको दिखा देता हूँ, कहां तक print करना है, 137 से, मैं थोड़ा नीचे जाता हूँ, आप देख लीजे, 137 से शुरू करके मुझे print करना है, और आगे पीछे करना है, दोस्तों, यह भी ध्यान रखना है, एक page में आगे पीछे हो जाना चाहिए, 137, कितना दूर है भाई, हाँ, chapter 8 हा गिया, यानि कि हमको यह page तक, इस page में तो कुछ है ही नहीं, छोड़िए इस page तक, यहाँ पे देख 154 पेज तक हमको print करना है, और print हम कैसे करेंगे, एक page में आगे पीछे दोनों होना चाहिए, ऐसा नहीं कि हम 137, 114 तक print करें, 137 का लग page, 138 का लग page, ऐसा नहीं, 137, 138 जो page रहेगा, वह एक ही में रहेगा, तो अब चलिए 137 पे चले जाते हैं हम लोग, 137 नंबर पेज थोड़ा पीछे चल जाता हूँ, जल्दी से, 137 आजा, चलिए 137 नंबर के page के पास हम लोग आ गए हैं, तो यहां से हमको print करना है, कोई दिक्कत कुछ नहीं, अब हम लोग क्या करेंगे, यहां पर देखिए, print का icon बना हुआ रहता है, उस पर आपको click करना है, click करने के बा आपको page लिखना है, कैसे लिखना है, मेरा 137 से शुरू है, तो पहले लिखेंगे 137, फिर कॉमा देंगे, फिर उसके बाद 38 छोड़ देंगे, 49 लिखेंगे, 149, एक page छोड़ छोड़ के लिखेंगे, ऐसा इसलिए लिखेंगे, जब अगला बर print करेंगे, तो फिर उसका प 149 के बाद 141, फिर कॉमा, एक एक छोड़ के, 143, 45, 47, 149, 151, और हमको जाना कहां तक है, 154 तक न, हम 137 से लेकर 154 तक print करना था मुझे, तो 151 हुआ, उसके बाद, कॉमा देंगे, 153, अब 154 प्रिंट करना है, 154 प्रिंट करना है हमको, तो क्या, इसमें आएगा, इसमें तो 153 के बाद एक page छोड़े गेंगे, तो कितना हो जागा, 155 ता नहीं लिखना है, ठीक है, इतना कर लिए, इतना करने के बाद यहाँ प और यहाँ सब 1 रहने दीजिएगा, और यहाँ पर स्केल डिफॉल्ट ही ठीक रहता है, इसे प्रिंटेवल कीजिएगा, तो वो अपने हिसाब से एड्जेस्ट कर लेता है, देखिए, यहाँ चेंज हो जाता है, डिफॉल्ट रहने से थोड़ा बड़ा अच्छा लगता है और उसके बाद आपको प्रिंट पे क्लिक करना है, ठीक है दोस्तों प्रिंट पे हम क्लिक करते हैं, और हम इसका विडियो भी सूट करके आपको दिखा देते हैं, तो दोस्तों अब हम प्रिंट पे क्लिक करते हैं, और हमारा यह प्रिंटर अब काम करना शुरू करेगा, च देखिए दोस्तों मेरा प्रिंटर यहां से प्रिंट करना शुरू कर दिया है पेज प्रिंट होकर निकल रहा है यहां पर देखिए कुछ पेज पहले निकल गिया है और भी निकल रहा है यहां पर बहुत ही आसान है प्रिंट होकर निकलना आप कोई दुसरा प्रिंटर भी य वापस बाहर निकल जाएगा, जितना पेज मैंने वहाँ पे सेलेक्ट किया, उतना ही पेज यहाँ पे प्रिंट होगा दोस्तों, एक्स्ट्रा नहीं होगा, ठीक ना, और उसके बाद क्या करना है, मैं बताता हूं आपको, यह लगभग हो गिया है, यह सारा मेरा पेज जितना था, वो प्रिंट होकर बाहर आ गिया है, देखिए इसमें क्या है, सिर्फ उपर में हुआ है न, पिछे साइड में खाली है, पिछे साइड में नहीं हुआ है, तब क्या करेंगे, इसको हम लोग प्रिंटर में फिर से निकल के आ गिया, इसको उल्टा ही डाला जाता है, कि ऐसे हैं इसमें डाल देंगे ठीक है कि डला गिया और अब हम कंप्यूटर में करते हैं अपना काम अब दोस्तों देखिए हम लोग आगे का तो पेज प्रिंट कर लिए मतलों 137, 149 ऐसे करके प्रिंट कर लिए अब क्या बचा है 138 जो बीच-बीच वाला छोड़ दिन तो उसको प्रिंट करना भी बचा हुआ तो फिर से प्रिंट पर जाएंगे प्रिंट पर जाने के बाद सेम यहां पर वही जो पेज लिखा हुआ यहां पर जाकर कस्टम में जाएंगे और याद कीजिए आपने 137 को प्रिंट किया था और क्या छोड़ा था 138 ना तो 138 यहां लिखेंगे उसके बाद कॉमा देंगे और 49 आपने प्रिंट कर लिया है पीछे वाला में पीछे शुरू किया थे 137 149 ऐसे करके तो यहां भी 138 से शुरू किया है थे एक एक छोड़के लिखते चले जाए 138 हुआ उसके बाद 140 हुआ 142 हुआ 144 हुआ यहां से प्रिंट मार दीजेगा यहां से प्रिंट मार दीजेगा बाकी तो सब ठीकी है तो मैं फिर से वीडियो कर लेता हूं यहां देखें दोस्तों हम प्रिंट यहां से मार रहे हैं और वहां से मेरा प्रिंटर अपना मैंने प्रिंट पर क्लिक कर दिया है और यहां से मेरा प्रिंटर वहाई से पेज में पीछे साइड में प्रिंट करके हमको यहां बाहर निकल जाएगा बहुत आसान है दोस्तों इसको आप कीजिएगा, इससे आपको समय बचेगा, टाइम बचेगा, ऐसे新गल सिंगल करने में कितना दिर कीजिएगा, मानलिजे आपका 8-10 पेज है तब न कर लिजिएगा और आपको 10 पेज, 20 पेज, कहीं पर 30 पेज रहेगा, कहीं पर 50 पेज रहेगा, काट-काट के आपको प्रिंट करना रहेगा, आप इस तरह से उपियोग करके कर सकते हैं इस तरह से देखिए मेरा प्रिंटर काम कर रहा है और प्रिंट होके इजली निकल रहा है मेरा पेज बहुत अच्छा काम करता है दोस्तों ए ख्रोम ब्राउजर से कीजिएगा इधर उधर ज्यादा सौप्ट्वेर के चक्कर बना रहिएगा क्योंकि ख्रोम ब्राउजर सभी के लेप्टोप कंप्यूटर में होते हैं तो वहीं से प्रिंटिंग और इंटिंग आप कर सकते हैं ख आप बीच में करना है टाइम नहीं है ऐसा करके बोल देते हैं जबकि यह इजी चीज है तो यह पूरा प्रिंट हो जाने देते हैं दोस्तों और आप लोग समझ गया है तो आप वीडियो यहीं आप स्टोप कर सकते हैं लेकिन मैं तो पूरा वीडियो बना के ही यह रहा कितना पेज था 133 से शुरू था ना ने ने यह तो 130 से शुरू हुआ था तो उसके पीछे साइड में प्रिंट हो गया होगा और लगता है तीन पेज और बच्चा है इपसन का प्रिंटर लेकिन एक खासियत है इसमें काफी दिन हो जाने के बाद भी यूज़ करता हूँ ना तो इसका कोई भी इसका जो आता है इसका प्रिंट होका बहुत ही अच्छा क्वालिटी का आता है तो यह मेरा सारा प्रिंट होका बाहर निकल गया है अब इसको कु पेजे था पहला पेज हुआ और इसके पीछे दूसरा ये तीसरा और इसे चौव था पाचमा इस तरह से होके मतलब कि ये 137 था और इसके पीछे 138 149 140 ऐसे करके पूरा हो गया और अपना इसमें पीन मार लिजे और पीन नहीं मारते हैं अगर मोटा मोटा बुक इस तरह से प सकते हैं तो इस तरह से आप प्रिंट कर सकते हैं दोस्तों तो दोस्तों अगर इस वीडियो आपको पसंद आया है तो इसको जरूर सो जरूर लाइक कीजिए अपने दोस्तों के साथ शेर भी कीजिए और वीडियो अगर बहु ज्यादा पसंद आया तो आप मेरे चैनल को नोटिफिकेशन मिले और आप उस वीडियो को देख सकें तो ठीक है दोस्तों मिलें अंगले वीडियो में कुछ नहीं जानकारी के साथ थैंक यू धन्यवाद